Hello guys, welcome to awesome tech rider. फिर से हाजिर है और एक टेक्निकल वीडियो में। दोस्तों एक मस्त सा प्रॉब्लम आपको दिखाता हूँ, हो सकता है आपके साथ भी ये, ठीक है। तो हुआ क्या कि आज मैं राइड कर रहा था और अचानक जब मैं रेस दे रहा था, जब मैं रेस दे रहा तो अचानक से bike पुल करने लगी, ठीक है। झटका दे दे के आगे जा रही है, ऐसा लग रहा है कि पेट्रोल ख़त्म होने जैसे होता है, एक फीलिंग आता है, सेम टू सेम वैसे ही फीलिंग था। लेकिन मेरा ना कोई पेट्रोल का इशू था, ना ऐसा कोई था कि पेट्रोल में कुछ प्रॉब्लम है, ये मुझे पता है क्योंकि जहाँ से मैं पेट्रोल लेता हूँ काफ़ी अच्छा पेट्रोल देता है। तो प्रॉब्लम क्या हो रहा था, तो देखिए एक मस्त सा प्रॉब्लम मैं क्यों बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपको सीधा मैं प्रॉब्लम में लेके जाता हूँ। देखिए एयर फिल्टर मैंने खोल दिया है, ठीक है, और एयर फिल्टर मेरा यहाँ पर रखा हुआ है और आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या अंदर में है, ये देखिए, ठीक है, engine oil, engine oil air filter के यहाँ पे। अब ये यहाँ पे आया कैसे, सबसे बड़ी बात, कैसे आ सकता है? तो इसका एक जो रीज़न होता है जनरली वो है, अगर आप Engine oil अगर बहुत फुल रख देते हैं, ठीक है, एकदम टॉप लेवल से ऊपर भर देते हैं, तो यहाँ पे जाने का एक प्रॉबिलिटी रहता है। अब वो क्यों होता है, देखिए एयर फिल्टर के चैम्बर के यहाँ पे एक पाइप रहता है, जो पाइप सीधा इंजन का जो चैम्बर है, ये पाइप अगर देख सकते हैं सीधा इंजन के अंदर में आ, घुस गया यहाँ पे, सॉरी इंजन नहीं, गियर बॉक्स के अंदर में यहाँ पे घुस गया, ठीक है। अब इसका पर्पस क्या रहता है, ये जो इंजन आप देख रहे हैं ये ऊपर वाला पार्ट हो गया जहाँ पे आपका कंबशन हो रहा है, पिस्टन के ऊपर वाला पार्ट, ठीक है। अब पिस्टन के नीचे वाला पार्ट भी तो मूवमेंट हो रहा है, मतलब पिस्टन जब ऊपर नीचे जब हो रहा है तो ऊपर कंप्रेस जब कर रही है, ठीक है, तो जब पिस्टन नीचे जा रही है तो एक्चुअली नीचे कंप्रेस कर रही है, तो नीचे का जो हवा जो है, एरिया जो है, उसको निकलने का जगह तो चाहिए। ऊपर क्या होता है, जब कंबशन होता है तो एग्जॉस्ट से उसका जो भी इसका कंबशन है, प्रेशर जो है वो वहाँ से निकल जा रही है। लेकिन नीचे का क्या, नीचे का जो हवा का जो एरिया है उसको भी प्ले होना ज़रूरी है। तो वो कहाँ से इनटेक होता है, वो इनटेक होता है यहाँ से। तो ये एक्चुअली ब्रीदर पाइप इसको कहते हैं, ठीक है। इसका काम क्या है, जब पिस्टन नीचे जा रही है तो इन जो गियर बॉक्स के यहाँ पे जो हवा है, जो वैकेंट स्पेस है, उसका एयर यहाँ से निकाल के कार्बोरेटर थ्रू से वो कंबशन एरिया में वो चली जाती है, ठीक है। फिर जब पिस्टन जब ऊपर आता है तो यहाँ पे एक नेगेटिव प्रेशर आता है, तो यहाँ से फिर हवा अंदर जाती है। तो ये एक सांस लेने का एक पाइप आप बोल सकते हैं गियर बॉक्स का, ठीक है। अब हो, होता क्या है, अगर engine oil more than top अगर आप कर देते हैं, मतलब मैक्सिमम लेवल से ज़्यादा भर देते हैं, तो क्या रहता है, प्रोबेबिलिटी रहता है जब आप हाई रेस देते हैं तो यहाँ से जो गियर बॉक्स का जो ऑयल है, ठीक है, तो वो सीधा इसके अंदर में चला जाता है और यहाँ से फिर कार्बोरेटर होके इंजन में चला जाता है। लेकिन मेरे केस में ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। आ, मैं Engine oil ठीक ठाक से मेंटेन करता हूँ, तो मेरे केस में क्या हुआ, मुझे जहाँ तक लगता है मेरा जो एयर फिल्टर है आप देख सकते हैं पूरा जाम हो चुका है, ठीक है। ये कैसे इतना जल्दी हो गया मुझे खुद को भी समझ में नहीं आ रहा, पता नहीं कैसे इतना जल्दी जाम हो गया, लेकिन ये टोटली चोक हो चुका है। अब ये जब चोक हो गया, यहाँ पे जो लगा रहता है चोक हो गया, तो जब मैं थ्रॉटल दे रहा हूँ तो यहाँ पे तो नेगेटिव प्रेशर जनरेट हो रहा है, इसको तो हवा चाहिए, तो यहाँ से हवा नहीं आके इसका हवा को यूज़ कर रहा है और यहाँ से जो भी engine oil ये खींच पा रही है ये खींच ले रही है, ठीक है। और यहाँ से जाके फिर यहाँ पे engine oil चला गया और ये engine oil चला गया कार्बोरेटर के अंदर में, फिर कार्बोरेटर के से थ्रू होके चला गया आपका पिस्टन हेड में। इसीलिए मुझे जब मैं हाई रेस दे रहा था तो मुझे झटका फील हो रहा था। तो इसका सोल्यूशन क्या है, पहले तो मैं इसको क्लीन कर लूँगा इस एरिया को, एयर फिल्टर को मैं कल ही चेंज करूँगा, शाम तक मैं इसको चेंज कर दूंगा, तब तक मैं bike को ज़्यादा हाई रेस में नहीं चलाऊँगा, धीरे धीरे चलाऊँगा, ठीक है। और उसके बाद जो क्वेश्चन आता है कि कार्बोरेटर का क्या कंडीशन है, उसमें तो engine oil चला गया, उसका क्या कंडीशन है, उसका जो डायफ्राम है उसका क्या कंडीशन होगा, जो रबर जो पिस्टन टाइप का रहता है उसका क्या हाल है। तो पहले मैं इसको चेंज करके देख लूँगा, कुछ दिन चलाता हूँ, अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो इट्स ओके, अगर उसके बाद भी थोड़ा स्लगिश फील आता है bike में तो फिर से मुझे कार्बोरेटर खोल के क्लीन करना पड़ेगा। जनरली ये प्रॉब्लम बहुत रेयर है, ठीक है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि ये प्रॉब्लम हो नहीं सकता। मेरे केस में हुआ है, आपके साथ भी हो सकता है। तो ये चीज़ दिमाग में रखिएगा, कभी भी जो engine oil है वो कभी भी आप मोर देन टॉप मत यूज़ कीजिए, मिड रेंज या थोड़ा मिड रेंज से थोड़ा ज़्यादा आप उसको भर सकते हैं, और एयर फिल्टर का आप ध्यान रखिए। तो फ्रेंड्स मैं अपना काम कर लेता हूँ, ठीक है। और ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए इस वीडियो में, और किसी फ्रेंड को अगर इस इन्फॉर्मेशन से अगर हेल्प करना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching Awesome Tech Rider and keep watching Awesome Tech Rider.